आज हम पोहे सूजी का बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। इसे आप बहुत कम तेल मसाले में एकदम आसानी से बना करके तैयार कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में एकदम टेस्टी है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता की रेसिपी यदि आपको पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से कीजिएगा। इस नाश्ता को बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में एक कप जितना पोहा लेंगे। पोहा में पानी डाल करके इसको रगड़ रगड़ करके दो तीन पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे ताकि पोहा में जो भी गंदगी होगी वो निकल जाएगी। तो देखिए पोहा को हमने रगड़ रगड़ करके अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसका सारा पानी निकाल लेंगे और इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ताकि पोहा अच्छे से फूल जाए। इधर हम दूसरा काम कर लेते हैं। तो एक दूसरा बाउल ले लेंगे और उसमें डेढ़ कप जितना सूजी डालेंगे। सूजी आप बारीक वाली या फिर मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। अगर बारीक वाली ले रहे हो तो ये कम देर में ही फूल जाती है। मोटी वाली सूजी ले रहे हो तो इसको फूलने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है। अब डेढ़ कप सूजी में मैंने यहाँ पर एक कप दही डाल लिया है। दही को अच्छे से सूजी में मिक्स कर लेंगे। सूजी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं एक कप पानी और ले रही हूँ और थोड़ा थोड़ा करके मैं इस सूजी में पानी डाल रही हूँ। मैंने एक बार में इसमें पूरा पानी नहीं डाला है, थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर डाल रही हूँ। जितने पानी में सूजी अच्छे से घुल पाएगी उतना मैं डाल लूँगी। तो यहाँ पर मैंने आधा कप ही इसमें पानी डाला है। सूजी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। इसमें मैं और पानी अभी ऐड नहीं करूँगी, ज़रूरत लगेगी तो और बाद में मैं ऐड कर लूँगी। तो सूजी को मिक्स कर लेने के बाद इसको ऊपर से कवर कर लेते हैं और इसको भी पाँच मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देते हैं। अब इधर पोहा को भी फूलते हुए लगभग पाँच मिनट हो चुका है। पोहा अच्छे से फूल चुकी है। अब इसे एक मिक्सी के जार में डालेंगे, साथ में एक हरी मिर्च डाल लेंगे और छोटे से टुकड़े अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में करके डाल लेंगे। अदरक आप नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं भी डाल सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को डाल लेने के बाद इधर हमने जो आधा कप पानी बचा करके रखा था उसे डाल लेंगे और इसको एकदम बारीक पीस लेंगे। इसमें और ज़्यादा अभी पानी नहीं डालेंगे। तो लीजिए हमने पोहा को पीस लिया है। इधर सूजी को भी फूलते हुए थोड़ी देर हो चुका है। सूजी भी बहुत ही बढ़िया से फूल चुकी है। अब इसमें पिसे हुए पोहे को डाल लेते हैं। पिसे हुए पोहे को डाल लेने के बाद फिर से इसको मिक्स कर लेंगे। ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैंने इसमें एक चौथाई कप जितना पानी डाल करके इसको फिर से मिक्स कर लिया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे, थोड़ा सा कच्चा जीरा डाल लेंगे, टेस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा। अब इन्हें भी फिर से मिक्स कर लेते हैं। अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेने के बाद इसमें एक पैकेट हम इनो डालेंगे, जिससे ये नाश्ता एकदम फूला फूला बन करके तैयार होगा। आप चाहें तो इसमें बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकते हैं। अब इनो एक्टिवेट हो जाए उसके लिए इसके ऊपर एक चम्मच पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इनो डाल लेने के बाद इसको हमें ज़्यादा देर नहीं रखना होता है, बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना होता है।
और इधर हमने इसको मिक्स कर लिया है और दूसरी तरफ एक थाली में हमने पहले से ही ऑयल लगा करके रख लिया था ताकि नाश्ता थाली में चिपके नहीं। जब ये बन जाए तो आसानी से ये बाहर निकल के आ जाए। यहाँ पर मैंने थाली को पहले से ही तैयार कर लिया था। अब इसमें मिश्रण को डाल लेते हैं और पूरा मिश्रण हम इसमें नहीं डालेंगे। इस नाश्ते को मैं दो बैचेज में बनाने वाली हूँ क्योंकि थाली हमारी छोटी है, इसलिए अगर आपकी थाली बड़ी हो तो आप एक बार में भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई में लगभग एक लीटर जितना पानी को गर्म होने के लिए रख लिया था। उसके बीच में एक स्टैंड को भी रख लिया था। उसके ऊपर इस मिश्रण वाले प्लेट को रख देंगे और नाश्ता देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे उसके लिए थोड़ी सी लाल मिर्च ऊपर से इस तरह से डाल लेंगे। आप चाहें तो इसको प्लेन भी बना सकते हैं। अब इसको ऊपर से कवर कर लेंगे और लगभग 10 से 12 मिनट इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर स्टीम होने देंगे। तो देखिए नाश्ता को स्टीम होते हुए लगभग 10 से 12 मिनट हो चुका है। इस तरह से हम चाकू को इंसर्ट करके देखेंगे, चाकू एकदम साफ निकला है, इसका मतलब नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है। इसको थोड़ी देर ठंडा होने के बाद बाहर निकालेंगे और अब चारों तरफ से किनारों से इसको चाकू की सहायता से पहले छुटा लेंगे। ऊपर से एक प्लेट रखेंगे और पलट करके हल्का सा हाथों से हल्का सा टैप कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये नाश्ता डिमोल्ड हो जाएगी। देख सकते हैं कितना एकदम साफ निकल करके आया है, बिल्कुल भी थाली में चिपका नहीं है। एकदम जालीदार स्पंजी सा हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। अब इसको कटिंग करेंगे तो इसे आप चाहें तो बर्फ़ी के शेप में काट सकते हैं या फिर ट्रायंगल शेप में काट सकते हैं। आज मैं इसे इस तरह से सर्कल शेप में ही कट करने वाली हूँ। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फूला फूला हमारा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। इसी तरह से पूरे नाश्ते को कट कर लेंगे और दूसरी तरफ बचे हुए बैटर से भी नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे। इस किनारे को फेंकेंगे नहीं, इसे भी हम सेक करके खाएंगे, खाने में टेस्टी लगेगा। तो आप चाहें तो इस नाश्ते को ऐसे भी चटनी के साथ खा सकते हैं, लेकिन इसको हल्का सा सेक लेंगे तो ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो चलिए इसे अब सेक लेते हैं। तो इसके लिए गैस के ऊपर एक पैन रखेंगे। पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें थोड़ा सा काला वाला सरसों डाल लेंगे, थोड़ा सा सफ़ेद तिल डाल लेंगे और थोड़े से करी पत्ते डाल लेंगे। इसमें ज़्यादा तेल मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही कम तेल मसाले में बन कर के तैयार हो जाती है। करी पत्ता, तिल और सरसों डाल लेने के बाद इसको हल्का सा चटका लेंगे। जब ये सारी चीज़ें हल्की सी चटक जाएगी तो एक एक करके नाश्ता को पैन में डाल लेंगे। मैंने बचे हुए बैटर से भी नाश्ता बना करके तैयार कर लिया था। अब सारे नाश्ते को एक एक करके डाल लेने के बाद इसको पहले एक तरफ हल्का सा सिकने देंगे। जब ये हल्का सा एक तरफ से सिक जाएगा तब इसको पलट लेंगे और दूसरी ओर से भी इसको हल्का सा सिकने देंगे। दोनों ओर से उलट पलट करते हुए इसको हल्का हल्का सा सेक लेंगे ताकि इसकी ऊपरी लेयर जो है वो हल्का सा क्रंची हो जाए, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा नाश्ता जो है वो सिक करके तैयार हो चुका है। एक एक करके इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और बचे हुए जो किनारे थे उसको भी सेक लेंगे। सारे किनारों को मैंने पैन में डाल लिया है, इसको भी उलट पलट करके सेक लेंगे। और इधर हमारा जो नाश्ता बन के तैयार हुआ है उसको एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इसे मैंने मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है, जिसके साथ ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, आपको अगली बार जब भी कभी अपने घर में बिना तेल मसाले के कोई नाश्ता बनाना हो तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को ये बहुत ही पसंद आएगा। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।